एक समय की प्रसिद्ध जेट विमान कंपनी jet airways इन दिनों दिवालिया हो रही है। जी हां, उसकी हालत बेहद खराब हो चुकी है। वित्तीय संकट से जूझ रही jet airways द्वारा लीज किराया नहीं चुकाया जा रहा है और यही वजह है कि इस कंपनी के पच्चीस विमान अभी तक जमा हो चुके हैं और यह कहा जा रहा है कि करीब बीस प्रतिशत विमान अभी तक जमा हो गए हैं। जेट के पास कुल एक सौ तेईस विमान बताए जाते हैं। इसमें बोइंग सात सौ सैंतीस, बोइंग सात सौ सतहत्तर और एयरबस तीन सौ तीस और ए टी आर विमान शामिल हैं। कंपनी ने यह भी कहा है कि किराए पर विमान देने वाली सभी कंपनियों के साथ उनकी बातचीत चल रही है और नकदी की स्थिति सुधारने के लिए कदम उठाए जा रहे हैं। उन्होंने यह भी कहा कि aviation regulator D C D G C A को भी नियमित तौर पर अपडेट किया जा रहा है। हालांकि कंपनी ने यह नहीं बताया कि इन विमानों को खड़े किए जाने से कितनी फ्लाइट कैंसिल हुई है। यह भी कहा गया है कि बोइंग सात सौ सैंतीस रोजाना आठ से दस घरेलू फ्लाइट लेती है। जेट का यह भी कहना है कि इन विमानों के खड़े होने की वजह से नेटवर्क में जो भी प्रॉब्लम आ रही है उन्हें कम से कम करने का प्रयास किया जा रहा है। कुल मिलाकर यह कहा जा रहा है कि जेट इस समय बेहद गंभीर आर्थिक संकट से गुजर रही है और ऐसा प्रतीत हो रहा है कि आने वाले समय में भी यह संकट उसका पीछा नहीं छोड़ेगा। कुल मिलाकर jet airways के संस्थापक Naresh Goyal ने भी यह कहा है कि हम स्थिति को सामान्य करने में लगे हैं, पर इसमें थोड़ा समय लगेगा। उन्होंने सभी से यह कहा है कि ऐसे कठिन समय में उनका साथ दिया जाए।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.